विल्कम तो दीगल्स पावर पूजा दोस्तों मैं पूजा फ्रेंड आज के इस पीडियो में आपके लेकर आए हूँ मीशो शाड़ी शॉपिंग हॉल अंब बॉक्सिंग रिव्यू बिट ट्राय आउन हॉल सो दोस्तों सबसे पहले बात कर लो मैं मीशो की मीशो एक रिसेलर अप्लिकेशन है आप डारेक्ली घर बैठे हूँ यहां से सेल कर सकती हो और इंडिया का सबसे बड़ा रिसेल अप्लिकेशन है यह पता है आप लोग घर बैठे इससे कमा भी सकते हूँ आपको करना क्या होगा मीशो से कोई भी पीक उठाईए आप अपने सोसल मेडिया पर सेर कर दीजिए अगर किसी को भी वो पीक पसंद आती या फिर वो प्रोड़क्ट पसंद आता है तो आप से उसका रेट पता करेगा अगर उसका रेट हंडेड रुपीज है आप समय 20 रुपए 10 रुपए अपना मार्जन जोड दीजिए कैस्टुमर के हिसाब से और डारेक आपके एकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगा तो आप लोग भी घर बैठे हुए इससे पांज से पचास जार रुपए हर महीने कमा सकते हो और हां कमाने के लिए सोसल मेडिया पर आपकी बॉंडिंग बहुत अच्छी खासी होनी चाहिए तो आज की इस वीडियो जो में प डाल दूंगी क्योंकि मीशो पर लिंक नहीं चलती है दोस्तों बात कुरू में फर्स साडी की कुछ मुझे इस तरीके से रिसीव हुई है और यह इंडिको प्रिंट है सबसे अच्छी क्वाल्टी मुझे इसकी यह लगी कि इसका जो लैस है वो पंपम लैस है मल्टी क्लर क लैस मिल जाता है आपको काफी अच्छी क्वाल्टी की साडी आपको रिसीव हो जाती लेंद इसकी काफ़ेदा अच्छी है आपकी हाइड चाहे 5-5 है या 5-7 है तब भी आपको बहुत उच्छे तरीके से फिट हो जाएगी साडी यह मतलब लेंद इसकी काफ़ेदा साडी के हिसाब से कुछ इस तरीके से है यह और यह जो साडी है कुछ इस तरीके से आपको इसमें पतियां मिल जाती है अब मैं बात कुरूं अब लोग कित फैबरी की मुलमुल कॉटन है मुलमुल कॉटन बहुता है देख सकते हो एक दम के बोड़ी से पूरा पूरा चिपक जाता है मतलब आपको फील नहीं होता है कि आपने कोई साडि अगरा बियर करकी है इस पिसल समर के लिए बेश्ट ऑप्सन है अगर आप लोग पर बज़र के कॉर्डिंग ले सकते हूँ इसके लेंग काफी दा अच्छी मिल जाते हैं आपको कुछ यहां तक काई लैस दे देते हैं साथ में जो इसका मतलब रॉंग वाला पार्ट होता है मतलब जो हम बैग पे रखते हैं उतने पार्ट में आपको यह नहीं मिलता है इसका लैस बाकी काफी अच्छी क्वाल्टी की आपको मिल जाती है यह और यह साड़ी मुझी 700 के क्रॉस पड़ी है एक जैक प्राइस आपको इस्क्रीन पर मिल जाएगी साथ इस सेलर नेम भी मिल सब्सक्राइब कर देख सकते हूं साथ में जो स्लीप्स मैंने कुछ इस तरीके से एल्बो लेंध की स्लीप्स रखवाई है क्योंकि अच्छी लगती है समर में आपका जो हाथ हो काला नहीं होगा साथ में आजकल तो बहुत अच्छा लगता है अगर आप फूल स्लीप्स की ब्लाउच डालते हो तो सबसे अच्छी बात इसका यह है कि मुझे इसके साथ मैचीन का तसल मिल गया देख सकते हो आप मिर्ण वाला तसल मिल गया जो काफ़ा अट्रैक्टिब बना देता है साडी को इस ब्लाउच को कुछ इस तरीके से हैं यह मेरे दिल के बहौल करीब है हो टालने के बात कैसा लगेगा वापको वीडियो के इंड मिल जाएगी बात कुरू में परी नेक्स चाड़ी की नेक्स मुझे कुछ इस तरीके से रिसीव हुई है और जो पहले ट्रेडिशनल होते थे मतलब जो वादी अंत्र होते थे उनकी इमें प्रिंट आपको मिल जा अगर आपको सबर में प्रॉब्लम होती सेम आप इसे पर्चेज कर सकते हो ऐसे काफी अच्छा है इसमें जो इस्टॉल्मेंट बना हुआ है काफी अट्रेक्टिव बनाता है इसको यह भी कई सारे कलर और डिजाइन में अबलेबल है तो आपनों गुरिफ मेंडेट के इसका बात कर लो मैं कि आपको यह 700 के आसपास मिल जारे अगर आपको इसी भी नार्मल साडी लेती हो जैसे डेली वीर वाली चाहे जाए जोड़ड की चाहे सिफोन की आपको 800-1500 तक की मिलेगी डेली वीर की यूज करने वाली वह आपकी बज़ट के उपर डिपेंड करता है जरूर कीजिएगा मैंने इसे काफे टाइम पहले पर चीज किया था बात कुरू में इसके साथ रनिंग ब्लाउच की तो कुछ इस तरीके से मिल जाता है मुझे और पैटन अगरा सेम नहीं बट हाँ कलर और इसका जो बेस हैड जायन हो पूरा सेम है तो आपको पूरा को ब्लाउच में जाता है शिज़री न जातर रेक तो इसकी एगप्री ऐसन ने जेकी नहीं और यह चान जाले प्राइग तो यह शोल प्रक्टन इसकी भी जैक प्राइज आपको स्क्रीन पर मिल जाएगी बात करो मैं ट्राइ आउन हो और कि मैं डाल के दिखाते हो रहां इन सब के साथ आपको पेटी कोट लेना पड़ेगा मतला पेटी कोट आपको नहीं मिलता है बट बजर फ्रेंडली है काफी मस्त है समर के बहुत सही अगर आप लोग को बहुता गर्मी लगते हो आप सोच रहे हो कोई ऐसी साडी लूम है जो कॉटन की हो काफी जादा चलन में हो आजकल ट्रेंडिंग में हो और इसकी में आधर साडिया भी ट्राइग करूंगे कि मुझे बहुत अच्छा लगा इसकी क्वाल्टी उसके साथ इसका फैब्रीक साथ ही इसकी सौफनेस बहुत अच्छे लगी सबसे प्लस पॉइंट मुझे इसका बेजर फ्रेंडली है इमिन 700 के क्रॉस मुझे पढ़ जाता है यह तो 700 पर आप क्या लोगे आपको साडी मिर्ग उसके साथ ब्लाउज का पीस मिल रहा है आप इसे अच्छे नहीं होते हैं आप कुछ भी लेने से पहले प्लीज रिप्यू देखा कीजिए कि कॉस्टमर ने कौन सा रिप्यू दिया है या फिर जिन्होंने पर्चेश किया है उन्होंने कौन कौन से रिप्यू दिया किसी को प्रोड़क खराब मिलता है अगर 100 रिप्यू है उसमें से 80 तो पॉस्टिव भी होंगे बाकि 20 निगेटिव होंगे आप लोग पॉस्टिव को देख करके सौपिंग किया करो तो आप लोग ले सकती हो तो बात दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगे प्र वीडियो को एक लाइक करो चैनल पे नहीं हो तो प्लीज की चैनल को सबस्क्राइब करो साथ में नोटी पिजर्शन बेल को भी आल पर जा करके क्लिक करो जिसे टाइम टाइम मेरी सारी नोट वीडियो अब तक पहुस्त दिरें दोस्तों मिलती हूं नेस्ट अमेंजिंग वीडियो के साथ अब तक लिए बाइबाइ टेक एर घर पर झाल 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 झाल